कि असाइन्मेंट नंबर सेवन आज हम करेंगे विज्व बिसिक का यहां पर आप देख पा रहे हो कि असाइन्में नंबर सेवन में आपको यहां दिख रहा होगा कि एक प्रोग्राम क्रेट करना है इसमें लिस्ट बॉक्स और कमबो बॉक्स दोनों की वर्किंग आपको अलगी है और सबसेप एले हम यहां पर एक कमबो बॉक्स बना लेते हैं को दिख रहा है यहां पर एक कमभो व разм native इसकी कुछ फंक्चनालेटी दैससे पहली कुछ एड कर सकते हैं कुछ क्लियर कर सकते हैं इसको और काउंट कर सकते हैं और फॉक्ष नारिटी को दिखा रहे हैं ही है आट एक를 ते तो यहां पर एलिमेंट कॉंट और यह सब से नहीं सेंट करेंगे तो कंबों बॉग सब्सक्राइब तो एक और जाये क सब्सक्वार्म ws और कि किसमें इसमें पर लिसमें है लेते हैं इसमें जो भी हम लिखेंगे वो एड वाड होगा कंबो बाक्स निए इसके लिए कोड क्या होता है है हम क्या कोड करेंगे कंगो एड अड़ी टेक्स्ट वन स्वे पर यहां पर लिखता हूं यह बाइड हो गया है आप ऐसा ही कुछ भी एड कर सकते हैं आपर कोई भी पर यहां पर लिखके एड पर क्लिक करेंगे वह रूट टाइम पर प्रोग्राम बंद होने प्र फिर ब्लैंक हो जाएगा यह पहली पॉंक्शनालिटी जिसको एड आइटम बोलते हैं क्या बोलते हैं कमबो बॉक्स में कुछ चीज एड करना रंटाइम पर इसके लिए पहली मैं क्लियर का घॉट करते हैं कम क्लियर पे डबल क्लिक और यहां पर कविछ और कमबो भॉन धॉट जैसे क्लियकर फंक्शन को चलाओं किर erreट में जितने हुने फिर्ऐं मैंट ईडिटे अब जैसे ही मैं clear करूंगा तो यह पूरा element जो है वो खाली हो जाएगा clear करते ही क्या हो जाएगा पूरा element खाली हो जाता है यह second functionality है अब दिखते हैं count कितने element हैं यहाँ पर उसको आप count भी कर सकते हो count बटन पर click करो और आपके पास एक option है combo 1.list count count करोगे तो आपके पास जितने भी element added होंगे वो सब यहाँ पर return हो जाएंगे आप उसको message box में दिखा सकते हैं तो आप combo box की तीन functionality यहां पर देख रहे हो अभी combo box में count zero है अभी combo box में count क्या है zero है क्योंकि यहां पर एक भी element नहीं है अब जैसे ही मैं यहां पर one one add करता हूं two two add करता हूं मैंने दो element add कर दिए अब हमारा count two हो गया होगा अब हमारा count क्या हो गया है तो दिख रहा होगा यह फिट से मैं कुछ add कर देता हूं three three और four four तो अब मेरा count हो गया होगा four और clear करने के बाद वो तो सारे चीजे जो है देखो यह चार चीजे दो दिख रहे हैं यह clear पर क्लिक करेंगे तो सब जायब हो गया और count जो है वो zero हो गया है यह कंबो बॉक्स की फंक्शनालेटी यह कंबो बॉक्स और लिस्ट बॉक्स की फंक्शनालेटी बिल्कुल सेम होती है दोनों को अलग करने के लिए मैं बीज में एक क्ला इसी वाक से यहां पर दिखाई देखिए अलग-अलग यहां पर मैंने एक लाइन खिज दिये और यहां पर एक लीस्ट बॉक्स मैं ने बना लिए 가서 बनाने के बाद सेम इस ही तरीकर से मैं यहां पर तीन बटन बनाऊंगा ऐड के लीएर और यहां पर मैं लिखाँगा एड़ क्लियर और यह पर लिखना होगा अब सबसे पहले मैं एड़ कोडिंग करने जा रहा हूं एड बटन पे क्लिक किये तो यहां पर मेरा जो कोड़ोगा बोल दाएगा कि लिस्ट वन डॉट एड़ेदेंस वैदेंट सेमैं लगबग चीजेंस रेम requirement to god चैहरे जीमनेक्स जानिर टेख जोब्य मैं यह दो ऊसमें वैसे ही आप यहां पे तो क्लेर करोगे क्या लिकों खोगे लिस्ट वन डॉट क्लीयर जोभी आपका और उप्जग्क्न आ liquor और count है तो क्या लिखो कि message box list one dot list count तो यह combo box और list box तीनों की functionality आप आप यहां पर देखने वाले हो font को मैं बढ़ा कर देता हूँ यहां पर मैं लिखता हूँ 1122 और 33 3 को मैंने add किया और आप देख पार होगे कि 3 यहां पर दिख रहे हैं और count करने पर message पर 3 तीन आ रहा है यह वैसे में यहां पर लिखा वन वन एड़ किया यहां एड़ हो गया 2233 अब यहां पर count कितना रहा है तीन और clear करने पर यह गायब हो जा रहा है तो आप कभी कभी online exam का form भर होगे तो वहां पर state के नाम दिखते होंगे यहां पर दुर्व भिलाई जैपूर वह लिस्ट बॉक्स और कंभो बॉक्स ही होता है यह आपका assignment number seven था जिसकी जिसमें लिस्ट बॉक्स और कंभो बॉक्स की फंक्शनालिटीज बताने के लिए बोला गया था अलाकि बहुत सारी लेकिन हमने केवल तीन फंक्शनालिटीज के बारे में इसमें देखाएं आसाइन्मेंट नंबर आपका था कि शर्ट